नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Layer 3 Education में। और आज आपका HINDI का प्रैक्टिस सेट नंबर पाँचवा है। इससे पहले हमने चार प्रैक्टिस सेट कर लिए हैं। अगर किसी ने नहीं देखे हैं तो वो Layer 3 पे जाना और वहाँ पर प्लेलिस्ट बना रखी है, वहाँ पर जाके आप देख लेना। हम डेली यहाँ पर पच्चीस क्वेश्चन करते हैं तो हंड्रेड क्वेश्चन हो चुके हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने कि चंद्रवंश में उत्पन्न उसे क्या कहोगे आप। आज बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन लेकर आया हूँ कि चंद्रवंश में उत्पन्न उसे आप क्या कहोगे। एक शब्द में बताना, आप चंद्रप्रभा कहोगे, चंद्र कहोगे, चंद्रवंशी कहोगे या चंद्रकेतु कहोगे। बताएं इसका सही आंसर क्या होगा। तो चंद्रवंश में उत्पन्न उसे हम कहेंगे चंद्रवंशी। क्या कहेंगे? ऑप्शन नंबर सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला ये बताएं, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। ईर्ष्या, ये ईर्ष्या, ईर्ष्या या इनमें से कोई नहीं। बताएं इसमें से ईर्ष्या कौन सा वाला सही होगा। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, ई आधा श और ईर्ष्या, इसे हम कहेंगे ईर्ष्या। अगला, रास्ते का भोजन क्या कहोगे? कलेवा, पाथेय, पथ्य या पंथक। बताएं इसका सही जवाब। अगर वीडियो अच्छा लगे और क्वेश्चन अच्छे लगे तो कमेंट जरूर करें, और हमारा अगर ग्रुप में ऐड होना है तो उसके लिए आपको इस नंबर पर मैसेज करना रहेगा, nine seven five three seven four double nine eight six. यहाँ पर मैं आपको सारी क्लासों की फ्री ऑफ वीडियो सेंड कर दूँगा। पीडीएफ के लिए इस नंबर पर आप मैसेज कर सकते हैं। रास्ते का भोजन, कलेवा, पाथेय, पथ्य या पंथक। तो रास्ते का भोजन उसे हम क्या कहेंगे? रास्ते का भोजन उसे हम कहेंगे पाथेय। क्या कहेंगे? रास्ते का भोजन को कहेंगे हम पाथेय। एक शब्द है रास्ते का भोजन, उसे हम कहेंगे पाथेय। और कलेवा किसे कहेंगे? कलेवा कहेंगे सुबह का नाश्ता। सुबह का नाश्ता। अगर आपसे पूछ ले कि सुबह का नाश्ता के लिए एक शब्द, तो सुबह का नाश्ता, सवेरे किया हुआ नाश्ता, जलपान, इसे हम कहेंगे कलेवा। और रास्ते में जो अपन भोजन है, रास्ते का भोजन, उसे हम कहेंगे पाथेय। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला बताना है आपको, ये लीजिए, पावक का संधि विच्छेद, पौधन अक, पाधन अवक, पवधन अक या पावधन अक। पावक का संधि विच्छेद क्या होगा? तो आपने लगा लिया होगा पावक का संधि विच्छेद पो धन अक, ये बिल्कुल सही, पौ धन अक होता होता है पावक, पो ओ की मात्रा अक।
अ है ना, पावक पो धन अ कौन से संधि है? तो ये है अयादि संधि सर। पावक में कौन से संधि है? अयादि संधि, पो धन अक। ये बताएं चार, इन चारों में से एक शुद्ध है, उसका चयन किए। ये साष्टांग सही है या ये साष्टांग सही है या ये षष्टांग सही है या इनमें से कोई नहीं। अब इन तीनों में से आपको षष्टांग का बताना है कि कौन सा सही है। बताएं साष्टांग कौन सा वाला सही है? तो साष्टांग ये वाला सही, सा फिर आधा श फिर टांग। ऑप्शन नंबर बी हमारा सही जवाब हो जाएगा। दामिनी का पर्यायवाची बताओ आप। प्रकाश, वृक्ष, बिजली या पत्थर। बताएं दामिनी का पर्यायवाची क्या होगा? तो दामिनी का पर्यायवाची होता है बिजली। क्या होता है? बिजली होता है। फिर होता है विद्युत, ठीक है, फिर होता है चपला और पावर। ये सब होते हैं बिजली के पर्यायवाची, दामिनी के पर्यायवाची। अगर आपसे पूछ ले कि सर प्रकाश का बताओ, तो प्रकाश मतलब ज्योति, प्रकाश की बहन ज्योति, ठीक है। और ज्योति कौन से कपड़े पहनती है? कि चमक वाले, चमक, ठीक है। और उसकी छवि, प्रभा, ठीक है, ये सब हैं प्रकाश के। जो प्रकाश की बहन है ज्योति, ज्योति कौन से कपड़े पहनती है? चमक वाले। उसकी छवि बहुत अच्छी है मार्केट में, और वह प्रभा उसकी बहन है, बड़ी बहन, ठीक है। अब बताना है आपको वृक्ष। वृक्ष है आपके तरु, फिर पादप। पत्थर न मार सांवरे, कंकल सी लग जाएगी, ये पत्थर है, इसका पर्यायवाची है पाहन, पाषाण और उपल, ये सब इसके पर्यायवाची। आपसे पूछा था दामिनी का, तो वो बिजली, बिजली। अब याद नहीं आ जाए वो एक और कोई। दिए गए प्रश्न में तीन अनेकार्थी शब्द की श्रेणी में आते हैं, कौन सा एक नहीं आता? वंश, जड़, औषध या पूंजी, ये सब मूल हैं। मूल का मतलब होता है जड़, आधार, असल, पूंजी। असल नहीं, औषध नहीं, असल। तो ये असल है, ये पूंजी है, ये जड़ है, ये वंश है। तो कौन सा नहीं आता?
तो वंश आता है, देखो सॉरी, मूल मतलब होता है वंश, जड़ और पूंजी, ये नहीं होता है औषध। अगर यहाँ पर आ जाता आपका आधार तो ये हो जाता आधार औषध की जगह, तो ये चारों सही हो जाते। कौन सा गलत है? औषध गलत है, सी वाला गलत है। मूल मतलब होता है वंश, जड़ और पूंजी। मोक्ष, आप सभी को मोक्ष का समानार्थी क्या होगा? निर्माण, मूछ, प्रस्थान या स्वर्ग। मोक्ष का समानार्थी होता है निर्माण करना, ऑप्शन नंबर ए। आज बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन है आज। पुष्कर का समानार्थी सरोवर, कमल, सूर्य, चंद्र। पुष्कर, पुष्कर का समानार्थी बताएं। पुष्कर का समानार्थी क्या होगा? तो पुष्कर का होता है सरोवर, ए आंसर। जरा, जरा, जरा का विलोम बताना आपको, भोला, बुढ़ापा, यौवन या इनमें से कोई नहीं। देखो जरा दो प्रकार के होते हैं, जिस कहाँ कौन से सेंटेंस में प्रयुक्त होते हैं उस हिसाब से आपको देख के लगाना होता है। एक जरा होता है, एक जरा होता है। एक जरा का मतलब होता है वृद्ध आदमी, कौन सा वृद्ध, और एक, एक जरा जहां पर बिंदी लगती है, जरा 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 का मतलब होता है एक थोड़ा। तो ये कहीं में प्रयुक्त हुआ? ये हुआ जरा। जरा मतलब होता है यौवन, बुढ़ापा, भोला, इनमें से कोई नहीं। तो इस जरा का विलोम होता है यौवन। जरा मतलब होता है वृद्ध और वृद्ध का उल्टा होता है यौवन। ऑप्शन नंबर आएगा हमारा सी वाला। सत्याग्रह, सत्यधन ग्रह, सत्यधन आग्रह, सत्याधन ग्रह या इनमें से कोई नहीं। सत्याग्रह का सही संधि विच्छेद बताएं। सत्य अ धन आग्रह, ऑप्शन नंबर बी, सत्य अ धन आ। सत्याग्रह में है दीर्घ संधि, ऑप्शन नंबर बी। अगला, कुहरा का पर्यायवाची बताएं। कुंतल, कुहासा, वारी या इनमें से कोई नहीं। बताएं अगर किसी को याद हो। आज के क्वेश्चन किसी के अगर 25 में से 20 नंबर आए तो कमेंट करना कि सर मेरे आज 20 नंबर आए। बताएं कुहरा का पर्यायवाची बताएं। कुंतल, कुहासा, वारी या इनमें से कोई नहीं। जो बोलता है कि सर HINDI बहुत ही सरल है ना, पर जितनी कठिन HINDI है ना, जितनी आप समझ रहे हो कि सरल है, इतनी सरल नहीं है HINDI. कुहरा का पर्यायवाची बताएं। कुहरा का पर्यायवाची होता है कुहासा, धुंध, और एक कोहरा, आपको कहते हैं ना कि कोहरा आ रहा है, कोहरो वही गयो, अंदर ठंड में कोहरा आ जाता है ना एकदम, तो कोहरा का होता है कुहासा, धुंध और कोहरा, ठीक है। अगला, जो धर्म करता हो, धर्मात्मा, विद्वान, उपकारी या इनमें से कोई नहीं। जो धर्म करता हो उसे हम कहेंगे भाई धर्मात्मा आदमी है, ये तो बहुत ही धर्म कर्म करता है, तो धर्मात्मा। अगला, अद्भुत रस का स्थायी भाव, तो आप सभी को बताएं, नींद में पूछ लूँगा तो भी बता दोगे। अद्भुत रस का उत्साह, विस्मय या रति। तो रति तो होता है सर श्रृंगार का, वीर का होता है उत्साह, अद्भुत का होता है विस्मय। अद्भुत, तो अद्भुत का क्या है? विस्मय, ऑप्शन नंबर सी। एक से अधिक उपसर्ग से बना शब्द क्या कहलाएगा? अनाहार, आहार, प्राचार्य या प्रहार। तो देखो, न तो वो आहार कहलाएगा, न प्राचार्य कहलाएगा, न वो प्रहार कहलाएगा। एक से अधिक उपसर्ग से बना उसे हम कहेंगे अनाहार, ऑप्शन नंबर ए। इसके अलावा आपकी अनअकैडमी पर श्याम सर की जो इंग्लिश की क्लास चलती है उसे आप डेली ज्वाइन कर सकते हैं, वो बिल्कुल फ्री क्लास है, है ना। उसमें आप टेस्ट पेपर दे सकते हैं। उसके अलावा मैं आपको पूरा बता देता हूँ, आप यहाँ पर स्पेशल क्लास देख सकते हैं, लाइव क्लास देख सकते हैं। आप अनअकैडमी ऐप इंस्टॉल करके आप गोल चूज़ कर सकते हैं, MPPSC VYPAM, ठीक है। ये इस, इस यहाँ पर आपको इंस्टॉल करना है और ये यहाँ पर गोल चूज़ करना है MPPSC VYPAM, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पर आप सर से क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ये सर दिखेंगे आपको पढ़ाते हुए, यहाँ पर आप क्वेश्चन पूछ सकते हो, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पर आपका जो क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा वो यहाँ पे लिख देना, तो आपका पूरा डाउट क्लियर करा देंगे कि सर बता देंगे यहाँ पे ये हुआ, यहाँ पे ये होगा, तो आपका डाउट क्लियर भी हो जाएगा। इसके अलावा आपको यहाँ पर पोल देना है कि अगर आपके हाईएस्ट नंबर होंगे तो ए बी सी ऐसे पोल आएंगे आपके, बड़ा मज़ा आएगा, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पर डाउनलोड पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं, जो पढ़ाया वो ये यहाँ से, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पर फ्री टेस्ट दे सकते हो। अगर आपको प्लस क्लास लेना है, प्लस क्लास ज्वाइन करना है, तो आप Shyam S H Y A M Shyam three code का अगर यूज़ करोगे तो आपको दस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। जो भी क्लास परचेस करना चाहते हो, अगर आप इस कोड का यूज़ कर, करोगे श्याम थ्री, तो आपको दस परसेंट का क्या मिलेगा, दस परसेंट का आपको डिस्काउंट मिलेगा।
ठीक है। उसके अलावा आपको यहाँ पर लाइव क्लास, आप फेवरेट टीचर, सभी कुछ, top educator of MP teaching at Unacademy, ठीक है। यहाँ पर आप टॉप एजुकेटर से पढ़ सकते हो, रूप सिंह यादव, अभिषेक, श्याम सर, ठीक है, ये श्याम सर पढ़ाते हैं। उसके अलावा आप यहाँ पर, हाँ ठीक है ना, उसके अलावा क्योंकि आपकी अभी नई प्राइस बढ़ने वाली है तो आप सब्सक्रिप्शन जल्दी से जल्दी ले सकते हो, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, तद्भव शब्द का चयन कीजिए, शकुन, वाष्प, व्यथा या बेल। तो तत्सम और तद्भव, तत्धन सम उसके समान और तद्भव उस, तत्सम शब्द और तद्भव बताएं, शकुन, वाष्प, व्यवस्था, बेल। तो बेल एक क्या है? बेल एक तत्सम शब्द है। निम्न में से किस शब्द की रचना प्रत्यय से हुई है? जो शब्द किसी भी शब्द के पहले जुड़ता है उसे हम क्या कहेंगे? प्रत्यय। उपसर्ग, प्रतिधन कुल, प्राचार्य, कृपालु या कोई नहीं। तो कृपालु में क्र, क्र है मूल, कृपालु में क्या है? कृपालु में है क्र है मूल, कृपा, एक मिनट, प्रत्यय मूल शब्द है कृपा और ल शब्द है प्रत्यय लु। तो किस शब्द में रचना प्रत्यय से हुई है? तो कृपालु में मूल क्या है? कृपा, और लु क्या है? प्रत्यय। जो शब्द किसी भी शब्द के अंत में जुड़ता है उसे प्रत्यय और पहले जुड़ता है उसे हम उपसर्ग कहते हैं। तो कृपालु में यह ल बाद में जुड़ा है, तो कृपालु ऑप्शन नंबर सी। ये पूछा हुआ क्वेश्चन है। शुद्ध वर्तनी का चयन करो, मुहूर्त, मुहूर्त, मुहूर्त या कोई नहीं, कौन सा मुहूर्त वाला सही आंसर होगा? जल्दी बताएं कौन सा मुहूर्त सही है। तो मुहूर्त ऑप्शन नंबर ए, छोटी की मात्रा, छोटी की मात्रा और ऊपर र, छोटी बड़ी गलत है, छोटी छोटी गलत है, अच्छा ये भी सही है, मुहूर्त ये भी सही है। यहाँ पर मेरे को बड़ी की मात्रा लगानी थी। ऑप्शन नंबर ए और सी दोनों सही हो जाएगा क्योंकि मैंने दोनों एक जैसे लिख दिए, ठीक है। शुद्ध वाक्य का चयन करना है आपको। एक फूल की माला ले आइए, फूलों की माला ले आइए, एक फूलों की एक माला ले आइए और फूलों की माला एक ले आइए, कौन सा सही होगा? जल्दी से जल्दी आंसर बताएं, कौन सा फूल वाला सही होगा? तो फूलों की एक माला ले आइए, ऑप्शन नंबर सी।
अगला, निम्नलिखित वाक्यों में से संदेह वाक्य का चयन करें। कौन, किसमें संदेह लग रहा है आपको? परोपकार ही मानवता है, अब तक सब तैयारी हो चुकी है, मेरी बात मानो और दिल लगाकर पढ़ो, या इनमें से कोई नहीं। किसमें संदेह है? तो अब तक सब तैयारी हो चुकी होगी, इसमें क्या है? ये एक संदेह है कि अब तक सब तैयारी हो चुकी होगी। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित वाक्यों में से रेखांकित शब्दों के विलोम शब्द का चयन करना है। हमें सात्विक, ये यहाँ है अंडरलाइन, हमें सात्विक भोजन करना चाहिए, रिक्त स्थान, भोजन शरीर के लिए हानिकारक है। संतुलित भोजन करना चाहिए, तामसिक भोजन करना चाहिए, असंतुलित भोजन करना चाहिए, या इनमें से कोई नहीं। बताएं। तो हमें सात्विक का उल्टा होता है तामसिक, तो हमें सात्विक भोजन करना चाहिए, तामसिक भोजन के लिए शरीर हानिकारक है, ऑप्शन नंबर बी। अगला, शब्द युग्म का चयन करें सही अर्थ वाला। तरणी तरणी, इस तरणी का अर्थ तरणी होता है, इस तरणी का अर्थ मौका होता है। मौका नौका सूर्य, नौका नौका सूर्य। तरणी बड़ी की मात्रा का क्या होता है और छोटी की मात्रा का क्या होता है? जल्दी से जल्दी आंसर बताएं कि तरणी, इस तरणी का अर्थ होता है नौका और छोटी की मात्रा तरणी का अर्थ होता है सूर्य। बड़ी की मात्रा नौका नाव, नाव में होता है तरणी, बड़ी की मात्रा, और छोटी की मात्रा सूर्य में होता है। ठीक है, ये मैंने आज आपको 25 क्वेश्चन कराए हैं, 125 क्वेश्चन हो गए। अगर किसी ने पुराने वीडियो नहीं देखे तो वो वीडियो देख लेना, ठीक है। और अगर जो ग्रुप में ऐड होना चाहता है वो ग्रुप में ऐड हो जाना। इसके नीचे मैं एक चैनल की लिंक दूंगा, उस लिंक पर आप सब्सक्राइब कर लेना, तो उसमें आपको एम पी टेट की क्लासें भी मिल जाएगी। वीडियो आप सभी को कैसा लगा कमेंट जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।